नमस्ते आप सभी को, कैसे हैं आप सब? Welcome back to the channel the Greener Grass by Gunjan Tyagi. आज की इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करूंगी हमारे वन वर्ड spells. कुछ लोग इनको आप switchword की तरह भी समझ लो क्योंकि हम इन्हें चैंट करते हैं, लेकिन हमारे जब विचक्राफ्ट में हम spells बोलते हैं तो हम यूज़ करते हैं हमारा मैजिकल वॉन्ड और इमेजिन करते हैं कि हम उस पर्सन पर magic कर रहे हैं या उसके लिए बोल रहे हैं। जो चीज़ हम अट्रैक्ट करना चाहते हैं हम वो बोल कर उस चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं। अब ऑब्वियसली आपके पास वॉन्ड तो होने नहीं वाली है, तो आप सिर्फ इमेजिन ऐसे कर लेना that you are moving your finger उस तरह से कि magic क्रिएट हो रहा है। तो ये वन वर्ड spells हम स्टार्ट करते हैं। एक और चीज़, ये सारे जो spells हैं ये कुछ इटालियन से लिए हैं, कुछ हमारी हिब्रू लैंग्वेज के हैं, कुछ हमारी स्पेनिश लैंग्वेज के हैं। तो overall I was not able to figure out कि क्या मैं बताऊं, क्या नाम दूं, तो सब जगह से थोड़ी थोड़ी उठाए हैं मैंने और ये सारे बहुत मैजिकली काम करते हैं। जब आप बिलीव कर लोगे कि ये magic होने वाला है तो वो वैसे ही आपके लिए काम करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हमारे आज के पहले मैजिकल वन वर्ड स्पेल से। फर्स्ट वर्ड है हमारा आ डी वेर टे। ये मैं आपको जो अलग स्पेलिंग आ रही है वो बता रही हूँ कि कैसे इसे प्रोनाउंस करना है आपको। ये यूज़ होता है हमारा गुड लक के लिए। जब हमें गुड लक चाहिए अपने किसी भी काम में, तब आप इस switchword या हमारे इस वन वर्ड स्पेल को बोलोगे। यहाँ मैं ना इसको एड्रेस switchword ही कर देती हूँ, अदरवाइज़ आप लोग कंफ्यूज होगे। switchword आप इसको ऐसे बोल लेना हमारा आ डी वेर टे, गुड लक के लिए यूज़ होता है। ये है कॉम्बिनेशन हमारे स्पेनिश और हमारे इटालियन switchword का, तो ये आप यूज़ करो फॉर गुड लक। कुछ गेम खेलने जा रहे हो, कहीं भी जहाँ you need good luck, use कर सकते हैं। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। अटीज़ा, अटीज़ा ये हमारा सेकेंड वर्ड है। जब आपको अट्रैक्ट करना है वेल्थ तो आप इस वर्ड को यूज़ कर सकते हो। देखो, मनी के लिए बहुत सारी चीज़ें बताती हूँ, साइमल्टेनियसली यूज़ करोगे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें तो भी अच्छे से काम करेगा, लेकिन ये नहीं कि बहुत सारी चीज़ें एक साथ मिक्स कर दो। दो से तीन चीज़ें इनफ होती हैं किसी भी चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए। तो अगर वेल्थ अट्रैक्ट कर रहे हो तो यूज़ करो ये हमारा magical one word spell switchword अटीज़ा। थर्ड दे रही हूँ हमारा ईज आउट पेन। हमारा पेन कम हो जाए, कहीं भी बॉडी पार्ट में पेन है उस बॉडी पार्ट को सोचते हुए कि पेन हमारा कम हो रहा है, या उस बॉडी पार्ट पे अपनी मैजिकल फिंगर्स घुमाते हुए आपको बोलना है डॉल ओनो, डॉल ओनो या डॉलोनो, what ever you prefer आप बोल सकते हो। यहाँ एक और चीज़ कहूँगी कि जब हम कुछ बोलते हैं ना तो ऐसा नहीं होता कि आपने गलत बोल दिया तो it's not going to work, ऐसा कभी नहीं होता। तो ये चीज़ अपने माइंड से निकाल दो, लेकिन कोशिश करते हैं हम कि सही प्रोनाउंसिएशन निकले, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर गलत बोलोगे तो काम नहीं करेगा, बिकॉज जो इंटेंशन है आपकी उस शब्द से पहुंच जाती है। और हर वर्ड के जो हमारा वर्ड है उसमें अलग-अलग हिस्सों के लोग अलग-अलग प्रोनाउंसिएशन करते हैं, तो इट्स नॉट वेरी वाइटल कि वो चीज़ सही निकले। तो डोलोनो या डोलोनो बोलना, ईज आउट करना है पेन। तो नेक्स्ट है हमारा अट्रैक्ट करना है हमें हमारी लाइफ में कोई नया फ्रेंड, अ गुड फ्रेंड हमें करना है, तो हम क्या बोलेंगे? अमिक्यूई, अमिक्यूई, अमिक्यूई। यहाँ पे स्पेलिंग भी आ जाएगी, बार बार रिपीट करके एक बार प्रोनाउंसिएशन देख लेना सो दैट आपको समझ आ जाए क्या बोलना है। अमिक्यूई to attract a new friend, I am saying to attract new subscribers, अमिक्यूई। अब नेक्स्ट हमारा जो मैजिकल हमारा वन वर्ड स्पेल होने वाला है वो होने वाला है तब जब आप अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करना चाह रहे हो कोई job. I am not talking about desired job, लेकिन कोई भी जॉब मिल जाए, अगर इतना स्ट्रगलिंग चल रहा है तो क्या बोलना है आपको, कहना है ऑप्टेनोफिशियम, ऑप्टेनोफिशियम, ठीक है। नीचे लिखा आ जाएगा, इसको आप रिपीटेडली बोलो, नंबर ऑफ टाइम्स में मत जाना कितनी बार हम बोल रहे हैं ये स्पेल्स। जब भी आपको याद आए अपना मैजिकल हाथ घुमाते हुए, फिंगर घुमाते हुए इनको बोलते रहना, ठीक है। और कहीं पे अप्लाई किया है आपने, by chance you have applied somewhere, तो उस, अ, एप्लीकेशन को ओपन करके आप हाथ घुमा के बोल सकते हो ऑप्टेनोफिशियम, ऑप्टेनोफिशियम कि ये जॉब मेरी तरफ ही अट्रैक्ट हो जाए। ओके, अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट की तरफ। अब दे देती हूँ आपको एक switchword जब आपको ऐसा चाहिए कि आप जो सामने आपके पर्सन खड़ा है उसको ना पॉजिटिव वाइब्स आए आपसे, पॉजिटिव एनर्जी मिले आपसे, तो इसके लिए हमारा जो, अ, वन वर्ड स्पेल है, switchword है, वो है positive flow, positive flow, positive flow. आप उसको पॉजिटिव वाइब्स सेंड कर रहे हो आपके लिए कि वो आपको पॉजिटिव पर्सन की तरह ले। ये हम यूज़ कर सकते हैं ऑफिसेज में, फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेशंस में भी यूज़ करके देखो इसे, मैजिकल है ये one word spell, positive flow. Next मैं बहुत यूज़ करती हूँ, समटाइम्स ही वांट कि ये वीक प्लस जल्दी से चला जाए, ख़त्म हो जाए ये वीक, तो उसके लिए क्या बोलोगे? वेल्यूनेटम, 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 ये वीक हमारा निकल जाए। Sometimes we get stuck in situations जहाँ पे हमें लगता है कि ये वीक ख़त्म हो जाए, बाकी तो देखा जाएगा, तो ये जल्दी से पास बाय हो जाए हमारा वीक, तो उसके लिए वेल्यूनेटम, वेल्यूनेटम, वेल्यूनेटम। नेक्स्ट है हमारा एप्सम। अगर कोई ऐसी चीज़ है जिससे आप चाहते हो कि फ़िलहाल आपके साइट के सामने से ना ये अभी हट जाए, ये आपके सामने नहीं रहे, तो आप ऐसे कर सकते हो। मान लो कोई ऑफिस में ना अननेसेसरी कहीं से कोई ऑडिटर आ गया, ज़बरदस्ती आपके टेस्ट होने लग गया, आप कॉलेज में हो, चेकिंग हो रही है, तो एप्सम एप्सम बोलो कि भैया फ़िलहाल के लिए ये चीज़ यहाँ से गायब हो जाए, अभी ना रहे। सो फॉर टाइम बीइंग वो आपके सामने से एबसेंट हो जाएगी, ठीक है। तो ये है हमारा एक और ब्यूटीफुल वर्ड एप्सम। अब वो लास्ट वर्ड जो मैंने आपसे कहा था कि आपने ज़रूर कभी ना कभी सुना होगा, वो वर्ड है हमारा आबरा का डाबरा। एंशिएंट टाइम से विचेस इसको अपने स्पेल वर्क में बहुत ज़्यादा यूज़ करती थी, अब भी यूज़ होता है। और माइक से ये वर्ड आया है। एक्चुअली आबरा का डाबरा एक पूरा स्पेल वर्क होता है। उस स्पेल को कैसे किया जाता है कभी ना कभी I am going to share. अगर आपको सच में जानना है तो कमेंट ज़रूर लिखना कि यू वांट टू नो कि ये एक्चुअल में स्पेल वर्क इसका क्या होता है। बहुत ईजी है इसका स्पेल जो होता है, एक हम इन्वर्टेड ट्रायंगल के फॉर्म में यूज़ करते हैं इसे, बहुत अच्छा रिजल्ट्स भी देता है ये। तो कमेंट में बताना इफ़ यू वांट कि वो शेयर करूं। फ़िलहाल यहाँ ये समझो कि ये जो वर्ड है हमारा आबरा का डाबरा, ये इसका मीनिंग क्या होता है। इसका मीनिंग होता है I will create when I speak. इसका मतलब ये होता है आबरा का डाबरा। और इसको ना कई लोग कंफ्यूज करते हैं हमारे शब्द, हमारे वर्ड अवाडा के डाबरा, अवाडा के डाबरा, ये हमारा जो वर्ड है इसका मतलब होता है I will destroy as I speak. So there is a total difference इन दोनों शब्द में, तो उसे आप कंफ्यूज मत होना। आबरा का डाबरा आप यूज़ कर सकते हो कि इन ऑर्डर टू क्रिएट करना है आपको मैजिक, अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है गुड लक, उसके लिए भी आप इस हमारे वर्ड को यूज़ कर सकते हो। और जो इसका वो वाला तरीका है जिससे हम वार्ड ऑफ कर देते हैं, अगर हमारे तरफ किसी ने कर्स या ईविल स्पिरिट भेजी है तो वो बताऊंगी, फिर बताऊंगी, कमेंट में बताना। तो ये हो गया हमारा वो मैजिकल वर्ड जिसके बारे में मैं बात कर रही थी। ये सारे हमारे जो वर्ड्स हैं बहुत मैजिकली काम करते हैं। तो इस वीडियो के एंड करने में मैं ये ज़रूर करूँ कहूँगी कि मैजिक सिर्फ उन्हीं के साथ होता है जो उसमें बिलीव करते हैं, जो क्वेश्चन करते हैं मैजिक उसके साथ नहीं होता है, उनके साथ कभी काम नहीं करता है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe and जय सिया राम।